तो आज फिर से मेरे पति देव जी को फर्माइस पर मैं बना रही हूँ तो यह देखिए मैं आरा रोट और बैसन फूट कलर और काली मिर्च का पाउडर नमक देकर इसे मेरिनेट कर ली हूँ अब इसमें से कुछ को मैं देखिए प्राई कर रही हूँ और यह रहा इसका सबत्यारी किया हुआ है चौप किया हुआ लहसुन है मिर्ची है अद्रग है और शिम्ला मिर्च है प्याज है और नन अदर देन अपना पणीर चिली मसाला मिक्स करण मारी जाए मारे दोस्तों विल्कम एक टो मैं मिनी व्लॉग तो आज फिर से मेरे पती देजी के फर्माइस पर मैं बना रही हूँ स्वेया चिली तो यह देखिए मैं अर रोड बेशन फूट करण और काली मिर्च का पाउडर नमक वगएरा देके इसे मैरिनेट कर ली हूँ पहले तो मैं इसे फर्स और वोल इसे बॉयल की थी उसके बाद मैं इसे यह सारा प्रोसेसिंग किया और यह देखिए देखिए कितना क्रिस्पी-क्रिस्पी यहाँ पर फ्राई हो चुका है और यहाँ पर मैं प्याच, कैप्सिकम, गालिक, जिंचर, क्रीन चिली वगएरा स हमारा ना ना दर देन, चार चांद लगाने वाला परी चिली मसाला मिक्स पर अपना भी वेजीटेबल से सब को अच्छी से सौटो करने है। मुझा करें देख सकते हैं कि यहां पर पनी चिली मसाला मिक्स को हम थुराचा पानी डाल के उसका घोल तेयार कर लिए मसाले गा और यहां जो आरा रोड का मसाला था इसमें हम मिला देए इसको वेस्ट क्यों जाने दे आखर इसमें भी तो मसाला डाला हुआ है ना तब इसको हम लोग अच्छे अब इसमें थोड़ा चिली सॉस एड़ करेंगे अब आप अपने अकॉर्डिंग सॉसेज आड़ कर सकते हैं थोड़ा टोमैटो कैचप एड़ करेंगे हाफ टीस्पून काली मिर्च का पाउडर एड़ करेंगे अब इस सारे मिश्टरन को मिक्स कर देगे करेंगे भ्रॉपले करेंगे करेंगे कर दोड़ा लाग प्रॉपले क्रेखिट आप कर दोड़ा बया या वहीं देखा जाए कहां तक पहुँचा है भाई यह देखिए यह तो रेडी हो गया वाउ अब इसको बंद कर जाए तो देखिए मुझे तो रोटी में खाना है इसलिए मैं ग्रेवी रखी हूं बट अगर आपको विदाउट ग्रेवी खाना है तो आप इसमें पानी मड़ा तो वो ड्राई बन जाएगा हम तो इसमें ग्लास पानी डाले हैं क्योंकि आरा रोट ऐसे भी फैलता है तो देखिए दस मिनट के बाद इसको खोल के देखते हैं देखिए यहां चिली पनीर रेडी हो गया है बनकर यह मैं ग्रेवी वाला बनाई हूं मैं जस्ट एगलास पानी इसमें एड़ की थी अद थोड़ी देर में यह देखिए जस्ट दस मिनट बादी इसका लुक देखिए कितना ओस लुक आया है अगर आपको ग्रेवी खाना है तो ही आप इसमें पानी आइड करिएगा अदर्वाइस आप पानी स्किप भी कर सकते हैं और आप इसमें मतलब सौसेज वगेरा देके हलका मतलब हलके आज पर उसको थोड़ा साफ सौटे करके फिर उसका बन कर दीजिएगा त फ्राइडाइस हो गया तो यह रोटी हो गया उसमें यह आप बहुत बहुत अच्छे से खा सकते हैं बहुत मज़ा लेकर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा कमेंट कीजिएगा शेयर कीजिएगा हर हर माहा देव जामात दी रा तो देखिए यहां सोया चिली बनकर रेडी हो गया है यह मैं बनाई हूं ग्रेवी वाला क्योंकि मुझे इसको रोटी में खाना है बट अगर आपको ड्राइग खाना है तो आप इसमें पानी एड मत करिएगा पानी स्किप कर दीजिएगा सॉसेज वगेरा देकर बस थोड लिजे कि फ्राइडेस के साथ भी खाना चाहते हैं तो आप ड्राइग इस तरह से ड्राइग बनाकर आप खा सकते हैं यह बहुत ही अच्छा लगता है बहुत ही उंदा जाता है इसका टेस्ट एक बार आप इससे ट्राइग जरूर करिएगा अगर आपको मेरी वीडियो कमें जरूर